नमस्कार दोस्तों, आज हम यहाँ पर देखने जा रहे हैं कि mobile के सहायता से या mobile पर ही हम अपने वीडियो बहुत अच्छे तरीके से और उचित तरीके से YouTube पर कैसे अपलोड करें। तो सबसे पहले mobile पर हमें जो ओपन करना है वो है गूगल क्रोम। याद रखिएगा, गूगल ओपन नहीं करना है, गूगल क्रोम में ही हम ओपन करेंगे। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद वहाँ पर जो सर्च है वहाँ पे हम YouTube लिखेंगे। YouTube, फिर हम सर्च या गो का बटन दबाएंगे। YouTube आने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट बात, हमें ये पीसी का इसको बना लेना है स्क्रीन को, इसीलिए जो थ्री डॉट्स है वहाँ पे हम क्लिक करेंगे और ये जो डेस्कटॉप साइट आपको दिख रहा है, डेस्कटॉप साइट पर हम थ्री डॉट्स पर डेस्कटॉप साइट के आगे जो स्क्वायर है उसको क्लिक करेंगे। ये ये अपना डेस्कटॉप साइट अब बन गया है, यानी जैसे हमें कंप्यूटर में या लैपटॉप में दिखता है वैसे हमें स्क्रीन अब दिखाई देगा। YouTube सर्च करने के बाद डायरेक्टली हमें फ्रेंड्स जाना है YouTube स्टूडियो पर। आपको स्क्रीन पर दिख रहा है YouTube स्टूडियो। YouTube स्टूडियो पर जाने के बाद हमारा जो कुछ जीमेल अकाउंट उसके सहायता से अपने आप ही YouTube का अकाउंट क्रिएट किया होता है वो अपने आप ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा अकाउंट ओपन हो गया है। ये स्क्रीन आपको ऐसा दिख रहा है। तो इसमें अगर मुझे वीडियो डाउनलोड करता है करना है वो भी mobile से ही, तो आपको सबसे पहले क्रिएट का जो दिख रहा है पॉपअप, उस क्रिएट पर जाएंगे। वहाँ पे सबसे ऊपर दिखा है अपलोड वीडियोस, अपलोड वीडियोस में जाएंगे। यहाँ से सिलेक्ट फाइल, हमको जो अपलोड करना है फाइल वो हमें सिलेक्ट करना पड़ेगा। mobile में जहाँ भी सेव होगा, मेरा जो वीडियो है वो फाइल्स में सेव है, तो आप गैलरी में जा सकते हो। जहाँ पे आपने वीडियो सेव किया है बस आपको वहीं पर जाकर उस वीडियो को यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। मैं बस ढूंढ रही हूँ कि मेरा वीडियो मैंने ये कैमली में किया था और मैं ये वीडियो अभी यहाँ पर अपलोड करने वाली हूँ। दोस्तों, हम क्या करते हैं, mobile में जो भी वीडियो है वो डायरेक्ट YouTube पर अपलोड करते हैं। वैसे करने से हमारे व्यूज़ नहीं बढ़ते, ज़्यादा लोग उनको देखते नहीं हैं, तो ये अच्छा तरीका है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले अपलोड करने के बाद यहाँ अपलोडिंग दिखती है हमें, टेन परसेंट हो गया नीचे। और जो डिटेल्स है इसके तीन पार्ट है। फर्स्ट पार्ट है डिटेल, सेकेंड पार्ट है वीडियो एलिमेंट्स एंड थर्ड है विजिबिलिटी। तो सबसे पहले डिटेल का जो ब्लू है वो हम फिलअप करेंगे टाइटल। तो आपका वीडियो जिस टाइटल से लोगों को दिखाना है वो टाइटल आप यहाँ पर टाइप कर सकते हो। जैसे कि मुझे डालना होगा how to upload videos on YouTube by with mobile. आप कोई भी टाइटल दे सकते हो जो वीडियो है आपका। उसके बाद आएगा डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में 5000 वर्ड्स में आप टाइप कर सकते हो। दोस्तों ख्याल रखें कि डिस्क्रिप्शन में आपके ऐसे वर्ड आने चाहिए वीडियो से रिलेटेड जो लोग ज़्यादा से ज़्यादा सर्च करते हैं। जैसे कि इसमें mobile mobile use for uploading, आपके व्यूज़ इससे बढ़ सकते हैं। थंबनेल, बहुत सारे लोगों को थंबनेल क्या है पता नहीं होता है। थंबनेल क्रिएशन या थंबनेल अपडेशन या एंड स्क्रीन, जो कुछ भी इम्पोर्टेंट बातें हैं आपके वीडियो से रिलेटेड वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। मैंने दो तीन चीज़ें आपको शॉर्टकट में दी है। थर्ड है थंबनेल। दोस्तों अगर हम डायरेक्टली YouTube पर वीडियो डाउनलोड करते हैं तो वीडियो दिखेगा, लेकिन आप अगर यहाँ पे थंबनेल डालते हैं तो जो फोटो आप थंबनेल का यहाँ पर लेंगे तो वीडियो से पहले अपनी थंबनेल दिखेंगी कि अपने वीडियो में क्या अच्छी बातें हैं। ये ये एक तरीके का फोटो होता है जो अपने वीडियो के बारे में ऐड करता है। जैसे मैंने ले लिया है, देखो मेरा थंबनेल है YouTube वीडियो अपलोड करने का सही तरीका। मैंने डाला है thumbnail, end screen, ads card और बहुत सारे फंक्शन के साथ mobile का यूज़ करके ही कीजिए वीडियो डाउनलोड। ऐसा आप पहले से ही एक पिक्चर इमेज बना के रखिए और उसके बाद है प्लेलिस्ट। आप इसमें से कोई भी प्लेलिस्ट ले सकते हो। एजुकेशन टैली आपने बनाया होगा तो ठीक, नहीं लिया तो भी यहाँ पर चलता है। मैं नहीं सिलेक्ट करूँगी या फिर मैं कॉलेज के इसमें ले लेती हूँ इसको, डन। इसके बाद मेड फॉर किड्स, अगर वीडियो किड्स के लिए तो येस बोलो, नहीं है तो नो। ये वीडियो किड्स के लिए नहीं है, इसके लिए मैंने नो नो बोल दिया है। इसके बाद ये हो गया डिटेल्स का फर्स्ट पार्ट। सेकेंड पार्ट में हम जाएंगे वीडियो एलिमेंट्स। तो सबसे इम्पॉर्टेंट ये वीडियो एलिमेंट का पार्ट है दोस्तों, जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। यहाँ पे ऐड एन end screen और ऐड कार्ड्स, ये दो चीज़ें दी गई हुई है। ये दो चीज़ें जब अपना वीडियो 100 परसेंट हो जाता है, आप देख सकते हो यहाँ पे अपना 34 परसेंट वीडियो अपलोड हो गया है। जब हमारा वीडियो 100 परसेंट कंप्लीट हो जाएगा तो ये दोनों फंक्शंस ऑन हो जाते हैं एसडी वीडियो के बाद। उसमें हमारा वीडियो जब भी कोई पब्लिक देखेगे देखेगा तो।
जब हमारा वीडियो का एंड आएगा, end screen आएगा, तो अप, हमने अदर दूसरे जो वीडियोस बना के रखे होते हैं अपने प्लेलिस्ट में या अपने YouTube चैनल पर, उसकी ऐड हम यहाँ पे कर सकते हैं। अपना सब्सक्रिप्शन बॉक्स लगा सकते हैं, अपना चैनल लगा सकते हैं या प्लेलिस्ट लगा सकते हैं या कोई भी वीडियो अपना वहाँ पे लगा सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपना वीडियो अगला वाला, अपना पहला वीडियो ख़त्म होने के बाद अगला वीडियो यहाँ पर देख सकते हैं। इसका मतलब एक एडवर्टाइजिंग का ही तरीका इसको हम बोल सकते हैं। तो ये सेकेंड पार्ट कब होगा? जब पूरा हंड्रेड परसेंट यहाँ पर अपलोड हो जाएगा तब होगा। थर्ड पार्ट होता है विजिबिलिटी। विजिबिलिटी में दोस्तों यहाँ पे आपको वीडियो जो है वो पब्लिकली रखना होगा तो रखना है तो उस पर क्लिक कीजिएगा। अगर आपको अनलिस्टेड करना है तो उसको रखिएगा। प्राइवेट रखना है, आप जिनको भेजेंगे उनको ही दिखना चाहिए तो प्राइवेट पे आप क्लिक कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको स्पेशल डेट पर या स्पेशल टाइम पर ही आपको अपलोड होना चाहिए तो आप शेड्यूल भी लगा सकते हैं, डेट टाइम आप लगाकर उसी दिन वो अपने आप अपलोड हो सकता है। लेकिन आप हमको ज़्यादा व्यू चाहिए होते हैं, लाइक्स चाहिए होते हैं, सब्सक्राइबर चाहिए होते हैं, इसलिए हम पब्लिक उसको रखते हैं। ये थर्ड और फर्स्ट फर्स्ट पार्ट यहाँ पर हो जाएगा, लेकिन सेकेंड पार्ट के लिए हमें थोड़ी सी देर इंतज़ार करना पड़ेगा जब तक कि हमारा वीडियो पूरे तरीके से हंड्रेड परसेंट नहीं हो जाता। ये दोस्तों यहाँ पर हमारी प्रोसेसिंग फिनिश हो चुकी है। हंड्रेड परसेंट हमारा वीडियो अपलोड होने के बाद एसडी भी अपनी जो प्रोसेस है वो हंड्रेड परसेंट कर चुका है। तो हम पहला पार्ट डिटेल का कंप्लीट हो चुका है। दूसरे पार्ट में हम जाएंगे वीडियोस एलिमेंट्स। यहाँ पे मैंने पहले भी आपको कहा था जब एसडी का कार्ड कंप्लीट हो जाएगा तब ये दोनों ओपन हो जाएगा, ऐड end screen और ऐड कार्ट। तो end screen का ऑप्शन भी हम दबा सकते हैं। उसका रेशो वैसा नहीं है इसीलिए उसने छोड़ दिया है। जो मेरा वीडियो है वो mobile पर शूट करने से जो है उसकी साइज़ अलग है, नहीं तो यहाँ पर हम end screen के लिए अपने जो वीडियो है वो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐड कार्ड भी हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ये end screen का मतलब होता है जब हमारा वीडियो क्लोज होगा तब आपके दूसरे वीडियो जो आपने बनाए होंगे वो यहाँ पर ऐड के तौर पर आ जाएंगे। बस यहाँ पे ऐड करना है, जो वीडियो है वो सिलेक्ट करना है, अपने आप वो end screen पर लग जाएगा। विजिबिलिटी चलो करते हैं पब्लिक, ये पब्लिक ही करेंगे हम। विजिबिलिटी सबको दिखना चाहिए हमने जो काम किया है वो। बस यहाँ पे क्लिक करना है, शेड्यूल हमें रखना नहीं है और एट the end and में करेंगे हम पब्लिश। ये वीडियो यहाँ पर दोस्तों पब्लिश हो जाएगा। Thank you. यहाँ से हम उसके बाद फेसबुक, ट्विटर, ब्लॉगर, जो कुछ भी आपका अकाउंट होगा वहाँ से ये वीडियो भी आप अगेन अपलोड कर सकते हैं। Thank you.
अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कर कीजिएगा, बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा। Thank you.